कि हांची स्टुडेंट्स आज हम पावर पॉइंट के अंदर एक्षन बटन से हुआ हैं एक्षन बटन का क्या यूज होता है जैसे आप कही सेमिनार आपका प्रेजन्टेशन दे रहे हो आप आपने स्लाइड बनाई हुई है और आपने किया है वहां पे action मतलब किया है pages को आपस में link किया हुआ है जैसे हमने hyperlinking में किया था और pages को जब आपने link किया हुआ है तो मेरको वापिस फिर home page पे मतलब जो मेरा first page था वहीं पे जाना है तो उसके लिए हम यहां पर यूज करते है action buttons अगर आप किसी slide पे directly jump करना च shapes, insert के अंदर shape, shape के अंदर आपको यह action button मिलेंगे यहां पे हमारा previous के लिए होता है यह next के लिए होता है यह first slide के लिए button होता है यह last slide के लिए button होता है और यह directly home पे अगर आपने jump करना हो उसके लिए button होता है तो इस तरीके से यहां पे speaker का है और यहां पे custom button है मतलब अगर होंगे जैसे कि मेरी फर्स लायड है यहांपे हम जाएंगे और किसले होता है एक्शन ब две यहां पर लिख़ो है यहां पर हमक्लिक कर देते हैं तो आप इहां पर देखोंगी हमने इस तरीखे से बटन प्रो कर लिया उसके बाद हाइपर पूछ रहा है कि मतलब इस बटन को आप इसके साथ करना चाते हूं लास्ट बी ऑप्शन चूंग करना चाहते हों मैं या फिर इस ScISH कर後 पwill हो इन्हेज करते हो उसके बाद हमुक्य पे क्लिक कर देंगे अगर आप sound भी चलाना चाते हो पैरलर क्लिक करने पे तो sound भी चलेगी अभी हम कोई sound में चला रहे और उसके बाद हमने okay पे click कर दिया उसके बाद next है जैसे कि मेरी ये next slide है या हम चाते हैं कि जो मेरी last वली जो slide है thanks वली slide है इसके उपर हम first हमारी जो slide है उसका link create करना चाते है तो हम same process shape पे जाएंगे shape पे जाने के बाद आप क्या गरोगे जो हमारा first slide वाला button है हमने वो ले लिया उसके बाद यहां पे हम क्या गर लेंगे वो button ड्रो कर लेंगे अपने आप हमार action setting वाला जो यहां पे option है यह अपने आप open हो यह आता है उसके बाद यह कह रहा है कि आप first slide पे हमने जाना है yes हमने first slide पे जाना है उसके बाद हम यहां पे क्या करते हैं ok क्लिक कर देते हैं आपके buttons तब work करेंगी जब आप slide show run करोगे f5 करोगे उसके बाद यहां पे जैसे कि हम यहां पे output device of computer है वैसे तो हम enter की press करके next slide पे move हो जाते हैं directly अगर आप फिर भी next या previous का button लगाना चाते हो तो आप वो भी लगा सकते हो यहां पे same process shape में जाओगे और उसके बाद यहां पे suppose कि मेरे को next या previous कोई भी लगाना है suppose मेरे को previous का button बनाना है मैंने previous का button बना लिया previous slide वहाँ पे अपने आप ले लेगा नहीं आप चाते हो कि मैं अपने अब देख के उसको बताओं कि कौनसी previous slide पे जाना है तो आप इस तरीके से क्या गर सकते है अपने previous device जो आपकी slide है वो select कर सकते हो उसके बाद हमने okay कर दिया तो आप देखोगे हमने यहाँ पर three buttons बना चुके हैं हम यहाँ पर F5 की press करते हैं यहाँ पर हमने यह मिरी first slider button मैं एकदम से आपको दिखा रही हो कि हमारा work कैसे करेगा हमने यहाँ पर last slide का link डाला था मैं नहीं जैसे इस पर click किया तो आप देखोगे हम thanks वाली slide पे move कर previous पर जाना है तो आपको बताया था आप पी लैटर भी यूज़ कर सकते हो अब जैसे कि मेरे को इसकी previous पर भी जाना है अगर आप button के थू जाना चाते हो तो यहाँ पर हमने button बनाया है जैसी मैंने यहाँ पर पहले हम देखते है previous slide हमारी devices वाली है अब मैंने जब next किया है जब मैंने इस पर क्लिक किया तो आप देखोगे हम previous devices and image वाले slide पे move कर चुके है तो आप इस रिक्ये से क्या कर सकते हो action बटन की help से क्या कर सकते हो कहीं भी आप slides में आपस में कहीं भी जंप कर सकते हो slide के within slides में कहीं भी आप जंप कर सकते हो custom button अगर आपने यहाँ पर जैस जाके अगर आपने इसका color वगरा change करना है तो आप देख रहे हो इसका color क्या और है चेंज हो रहा है तो आप यहाँ पर क्या इसकी formatting में जाके इसकी formatting कर सकते हो अगर आपने इसका color वगरा change कर दोगे अगर आप यहाँ पर चाहते हो कि जो आपने यहाँ पे same process आपने क्या क करना है अगर आप चाहते हो कि अगर अपनी शेप की एडिट करना चाहते हो तो चेंज शेप में जाके आप अपनी शेप को क्या कर सकते हो जैसी आपनी करनी है जैसे यह मारी बिल्कुल लास लाइड पे थी तो यहां पे आप इस तरीके से क्या अगर सकते हो अपनी शेप को चेंज कर सकते हो बट इस पर लिंक कर रहे गई जब आप स्लाइड शो रन करोगे तो आप यहां पर colors वे रहा है यहां पर आपके colors एंशेप फील करने यह उसके उपर कुछ लिखने है तो आप इस लिके से क्या गर सकते हो अपने blinking सेट कर सकते हो बटन के click वे उसके बाद यहां पर हमारे पास एक custom बटन भी होता है यहां पर जैसे कि हम एक custom बटन बना लेते हैं क्या यूज होता है कि अगर आप बटन की शेप के इलावा मतलब आप कुछ लिखा हुआ चाहते हो कि मैं बटन जो मैं बटन बना हूँ यहां पर जैसे मैंने बटन बना लिया बटन की उपर पहले हम क्या कर लेंगे लिंक सेट कर लेंगे आप कुछ सी स्लाइड का इसके उपर लिंक लगाना चाहते हो जैसे कि हम इसको फर्स स्लाइड का लिंक लगाना चाहते हैं यहां पर हमने फर्स स्लाइड का लिंक लगाना है उसके बार हम उपके पर क्लिक कर देंगे अगर आ यहां पर हम लिख देंगे क्लिक के यह तो आप यहां पर से प्रोसेस फॉर्मेटिंग चेंज गा सकते हो तो आगर आप चाहते हो कि आप अपनी कस्टमेटिक मतलो कस्टमर खुद अपनी इच्छा से या वह जैसे चाहते है वह वैसे बटन आई तो यहां पर उप्शन उसके करेंगे तो आप देखोगे कि हम हमारा कस्टम बटन था तो आप इस थारीके से क्या कर सकते हो एक्षन बटन की हल्प से अपने जो स्लाइड्स है उनके अंदर क्या दर सकते हो जंप कर सकते हो आपके सुडेंट्स